वीकर सेक्षन जो है उसको पकड़ना जरूरी है और कुसमे को इन सब लोग दे रहा है और मैं सोच था है कि उनको मैं स्वीख नहीं दे सकता इतने ही सरसुजाव मैंने दिया कि जो कमजोर तब के के लोग हैं जो कांग्रेश के पास थे वो फिर से उनमें ही का उनी में काम करक के लाए जा सकता है और मैं कहूंगा कि वो काम जो है वो दिल से रहुल जी कर सकते हैं वर्गों के लिए दिल से अब जयरे मालम मेरे लिए इतनी महमता इनको है कि कोई नेता देश में नहीं है जिसको इतना मुहबत वेरे प्रतिर हो सरजी एक सवाल है रहुल जी ने कहा कापी कुछ सिखा है आप चाहेंगे कि राहुल जी अब कॉंग्रेस की बागदूर समाले अध्यक्स पर समाले आप उनके गुरू की है तो टिक तो देही रहोंगे और वक्त आ गया कि राहुल जी को फ्रेंट से आगे लीट करना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी का क्यों नही जो है वो उसको जी काई सबसे ज्यादा 24 गंटे चलाता है तो राहुल जी चलाते हैं तो मैं सोचता हूं कि उनको अध्यक्स बनना चाहिए अध्यक्स बनना चाहिए कांग्रेस पार्टी को तब ही बड़ा काम होगा आज जो यादव जी ने कहा उससे में सेहमत हूं कि देश की हालत बहुत खराब है नफरत फैलाई जा रही है और देश को बाटा जा रहा है और ये हम सब के सामने ये लगाई है देश को हमें एक साथ